तो hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, हमने जो 20 के capital 40 day trading challenge start किया था उसका वन वीक हो चुका है, ठीक है। तो हम इसके लिए वन वीक का एक Weekly Report लेकर आए हैं कि हमने वन वीक में अपने कैपिटल के हिसाब से कितना परसेंटेज अर्न किया, किस तरह का माइंडसेट हमने रखा, कौन सी साइकोलॉजी, किस तरह का risk manegment हमने किया जिसकी वजह से आज हमने इतना अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न किया। तो चलिए हम सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि हमने कितने का प्रॉफिट किया है वन वीक में। तो देखिए, हमने ट्वेंटी के कैपिटल को टू पार्ट में डिवाइड किया। आपको बता दें ट्वेंटी के जो हमने कैपिटल रखा है उसको हमने टू पार्ट में डिवाइड किया है, टेन के एंड टेन के। हम सिर्फ और सिर्फ अभी टेन के, के कैपिटल को यूज करते हैं एंड टेन के हमारा बैकअप में रखा हुआ है, बैकबोन की तरह हमारे सेविंग अकाउंट में पड़ा हुआ है। एंड अभी हमारे डीमेट अकाउंट में सिर्फ और सिर्फ टेन के फंड ऐड किए थे, ठीक है। तो अभी हमने मंडे से स्टार्ट किया था, आपको भी अगर रेगुलर वीडियो देख रहे होंगे तो आपको पता होगा हमने मंडे से स्टार्ट किया था इस सीरीज को, ठीक है। तो हमने फ्राइडे तक ट्रेड किया पाँच दिन, पाँच दिन में हमने आठ सौ छियानवे रुपये का प्रॉफिट गेन किया, ठीक है। पाँच दिन में हम आपको दिखाते हैं कि हमने किस तरह के माइंडसेट से काम किया, किस तरह का risk manegment काम किया। आठ सौ छियानवे यानी कि नौ परसेंट हमने पाँच दिन में अपने कैपिटल का पूरा का पूरा नौ परसेंट हमने अर्न किया है। चलिए अब हम आपको अपना पीएनएल रिपोर्ट दिखाते हैं, ट्रेड बुक दिखाते हैं, सारा कुछ दिखाते हैं जिससे कि आपको पता लग सके कि हमने कितने पीएनएल रिपोर्ट दिखा देते हैं, ताकि आपको पता लग सके कि हमने किस तरह से किस तरह के माइंडसेट से अपना प्रॉफिट किया। तो देखिए पाँच दिन में हमने तीन दिन, सिर्फ और सिर्फ तीन दिन ट्रेड किया। मैं आपको यहाँ पे फ्यूचर एंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे अच्छे से शो नहीं कर रहा है भाई, एक बार यहाँ से डेट को फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ से डेट अच्छे से सेलेक्ट नहीं हो रहा है लगता है, चलिए आ गया, ठीक है। हमने तीन दिन ट्रेड किया है, पाँच दिन में हमने तीन दिन ट्रेड किया। ये देखिए आप देख सकते हैं तीन दिन, दो दिन क्या हुआ, दो दिन हमारा मार्केट उतना अच्छा था नहीं, साइडवेज था, कभी अगर मूव भी दे रहा था तो ऐसे ऐसे रुक रहा था, फिर इस तरह से तेजी से मूव दे रहा था, ऐसे ऐसे रुक करके तेजी से मूव दे रहा था। तो हमने दो दिन कोई भी ट्रेड नहीं किया, ठीक है। हमने पाँच दिन में सिर्फ और सिर्फ तीन दिन ट्रेड किया। अगर हम पाँच दिन के पाँच दिन ट्रेड करते तो हो सकता था कि ये थोड़ा सा और लॉस बढ़ जाता या फिर प्रॉफिट बढ़ जाता, ये सारी चीज़ें होता, बट हमने सिर्फ और सिर्फ तीन दिन ट्रेड किया, ठीक है। दो दिन ट्रेड हमने नहीं किया। क्यों नहीं किया उसके पीछे का मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ, क्योंकि मार्केट उतना अच्छा था नहीं, मेरे सेटअप नहीं बना, जिसकी वजह से हमने नहीं किया। हमने तीन दिन में कितने का प्रॉफिट किया, एक हज़ार का प्रॉफिट किया, जिसमें कि एक सौ इकसठ रुपये हमारे चार्जेस कट गए एंड हमारा जो पूरा प्रॉफिट बचा वो बचा आठ सौ छियानवे रुपये का हमारा प्रॉफिट बचा। तो इस तरह से हमने पाँच दिन में यानी कि वन वीक में आठ सौ छियानवे रुपये का प्रॉफिट अर्न किया। और हमने जो फंड यूज कर रहे थे दोस्तों, आपको तो यहाँ पे दिख रहा होगा कि दस हज़ार फंड है, बट हम यूज कर रहे थे सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार से भी कम फंड का यूज कर रहे थे।
यानी कि अगर हम उस हिसाब से देखें तो हमने 18 परसेंट का रिटर्न निकाला है सिर्फ और सिर्फ वन वीक में, जो कि काफ़ी अच्छा रिटर्न है दोस्तों। तो अगर आप इस तरह का रिटर्न निकालना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, हम डेली लाइव करते हैं, उस लाइव को ज्वाइन करना पड़ेगा। एंड ये जो देखिए यहाँ पे ये जो चार्जेस कटा है ना, 161 पॉइंट चार्जेस कटा है, 161 रुपीज। तो उसके लिए हमने एक जुगाड़ किया है कि देखिए अगर हमारा इतना छोटा सा फंड है तो उसके लिए हमने Kotak Securities में अपना अकाउंट ओपन किया और इसमें है क्या है, इसमें कि आपका ब्रोकरेज बिल्कुल जीरो है, यानी कि ब्रोकरेज नहीं लगता है, जो भी टैक्सेस वगैरह है वो आपको लगेगा। पर ऑर्डर आपको सिर्फ और सिर्फ आठ रुपये जो टैक्स लगता है वो टैक्स लगेगा, आपका ब्रोकरेज जीरो हो जाएगा। यानी कि आप पर ट्रेड के पीछे चालीस रुपये ऐसे ही बचा लेंगे अगर आप Kotak Securities में ट्रेड करते हो तो। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Kotak Securities में अकाउंट नहीं ओपन किया है तो Kotak Securities में अकाउंट ओपन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।